नमस्कार दोस्तों मैं विरार चोदरी स्वागत आपके अपने यूट्यूब चनल कमाड़ो फिजिकल टिप्त में दोस्तों आज को मैं वीडियो आपके लिए लाया हूं विशे इस रूप से आपकी दूप मुख्य तर जो डिमांड है लड़के और लड़कें दोनों को यह पाई जाती है और इसकी वज़े से बहुत सारे बच्चे पोर्स में जाने का तो अपना सपना हो देखते भी नहीं है कई बार ऐसा होता है बच्चों के साथ कि पहले से उनको लगता कि यह तो हम तो मेडिकल में ही बार हो जाएंगे लेकिन उनको नहीं पता कि आप इसमें इसी के कई प्रकार के नाम में जिसे बावा सिर्वी गोलते हैं कि क्यों कि जो चमडी होती है हिप की अंदर से खूल भी निकलता रहता है तो कुछ और नाम से भी जाना जाता है कि जो आपका पीछे का बेखोल है इसमें कट ऐसे कट कट कर निसान होते हैं उमेंसे कई बार आपके बलेड भी निकलता है और उस ब्लेडिंग की उज़े से आपको बहुत सारी प्रिशानियों का सामना भी करना पड़ता है ठीक है इसके उज़े से लगता है कि यह इन प्रोब्लम अगर आपके होगी तो आपको बताओ दो जो फाइस की प्रोब्लम होती है आप सुभी को पता कैसे जांचे जाती आपको क्या करेंगे आपको डाउन कर दिया आगर आप खासने के लिए बोलेंगे चाहिए लड़के लड़के गल्ट वोई दो लोगने शेमी रूल रूल होता है तैल लड़के हो लड़के होते हैं तो लिए हैं दो आप और खाने से क्वाजा घृष से क्वाज़े से लिए ना जाता है और तो लैघे बीमारी में बहुत सारे बच्चों हो गई जो ज़्यादा चठपटा खाना खाते हैं तो टेल खाना काने से से मशाला वसाला चिक खाने से भी प्रोफषानिक बौर रही है तो इसका भी ईलाज अगर आपको भी ऐसी परेशाणी रही है तो मैं आपको बताता हूं जल्दी से आप डोक्टर का पाइए इसका आहिरुविर्दिक एलाज भी और जो डोक्टर इलाज करते हैं वो इलाज भी वेलिड होता है ठीक है आपको वह इलाज करवा के भी SSC GD बोलते हैं कि अगर हमने बहुत कम चांस होते हैं कि आपको पास करें लेकिन हाँ क्योंकि इनका इस्तर होता है वो काफी लो होता है ठीक है तो कई बार आपको वहां पर प्रेशानी नहीं होगी तो दोस्तों अगर आपको भी यह प्रोब्लम है तो ज्यादा इतना हो इनका इलाज कराएं इनके लिए दवाई ले और यह असानी से ठीक हो जाने वाली बिमारी हैं ठीक है आप आयुर्विदिक दुआयां भी ले सकते हैं और भी अगर आपके प परशन में लेता हूं कि आप फिट हो जाएंगे कोई चिंता करने वाली बात नहीं है दोस्तों जय हिंद जय खुट